GST को लाने का मेन पर्पस था कि टैक्सेस को सिंप्लीफाई किया जा सके, लेकिन ये पर्पस कहीं ना कहीं डिफीट होता नजर आता है जब हम देखते हैं अलग अलग स्टेट्स में अलग टाइप की रूलिंग्स आ रही होती हैं GST को लेके। काफी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है किसी भी कंपनी के लिए। फॉर एग्जाम्पल, एक रेडी टू ईट pizza जब आप किसी फास्ट फूड रेस्टोरेंट से खाते हैं तो पांच परसेंट का GST लगता है। सेम ही pizza आप होम डिलीवरी के लिए मंगाते हैं तो अट्ठारह परसेंट का GST लगता है। अभी कुछ टाइम पहले हरियाणा में एक रूलिंग आई कि pizza के बेस पे और टॉपिंग पे भी अलग अलग टाइप का GST लगेगा, उसको भी वो एक pizza कंसिडर नहीं कर रहे हैं। Pizza के बेस पे बारह परसेंट का GST लगना चाहिए और pizza के टॉपिंग पे अट्ठारह परसेंट का GST लगना चाहिए। फिर एक और एग्जांपल लें, कुछ स्टेट्स में रूलिंग आई कि फ्लेवर्ड लस्सी पे कोई टैक्स नहीं है, फ्लेवर्ड मिल्क पे बारह परसेंट का GST लगना चाहिए। किसी भी बिजनेस के लिए ये कॉम्प्लेक्सिटी टैकल करना मुश्किल हो जाता है, वो मेन बिजनेस पे कंसंट्रेट करे या फिर GST में उलझ के रह जाए। I think GST council को एक गाइडलाइंस इशू कर देनी चाहिए हर प्रोडक्ट के लिए और हर टाइप ऑफ सर्विस के लिए कि किस तरीके का GST किस सिचुएशन में लगेगा।